Hello friends, welcome to my channel GK cafe. बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है स्टैटिक जीके का। कहीं भी अगर आप सर्च मारेंगे यूट्यूब पे या कहीं भी बुक में देखेंगे ये टॉपिक नहीं मिलता, बट लगातार यहाँ से क्वेश्चंस बहुत पूछे जाते हैं आपके एग्जामिनेशन में, चाहे वो एसएससी हो, रेलवेज़ हो। तो कौन सा इंपॉर्टेंट टॉपिक है? सिक्योरिटी एजेंसी जो इंडिया की है। यहाँ से लगातार क्वेश्चन पूछे जाते हैं और उनको आपको याद होना ही चाहिए। तो मैंने वही सारी इंपॉर्टेंट एजेंसी रखी है, सिक्योरिटी एजेंसी जो भारत की है, और यहाँ से लगातार जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहला कौन सा हमारा आईबी, जिसको कहते हैं investigation bureau. Direct full form भी पूछी जाती है, बट सभी को पता होगा। जिसकी रिक्रूटमेंट कहाँ से होती है? SSC cgl के हिसाब से आपको पता ही होगा, इसका भी एग्जामिनेशन होता है SSC cgl में, इसमें इसकी पोस्ट होती है, ठीक है। अब देखिए इसको आईबी के बारे में आपको पता होनी चाहिए, इसकी स्टेब्लिशमेंट कब हुई थी? अट्ठारह सौ सत्तासी में हुई थी, ठीक है। ये थोड़ा कन्फ्यूज़न रहता है अठारह सौ सत्तासी क्यों है, क्योंकि देखिए एक बार रेलवेज़ के एग्जामिनेशन में पूछा गया था आईबी की स्थापना कब हुई थी, तो अठारह सौ सत्तासी ही राइट आंसर माना गया था। तो याद रखिएगा ये अंग्रेजों के टाइम से चली आ रही है, ठीक है, जिसको कहते हैं। हेडक्वार्टर कहाँ पर इसका? दिल्ली में है। नाइन्टी परसेंट अगर आपको किसी का हेडक्वार्टर पता नहीं चलता तो आप दिल्ली लगा लीजिए, उसका राइट आंसर दिल्ली ही होता है ज़्यादातर, ठीक है। मोटो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर आपको सन याद नहीं रखना ये ज़्यादातर इंपॉर्टेंट नहीं है। देखिए मैं उन्हीं चीज़ को आपको नोटिस करता रहूँगा या नोटिफाई करता रहूँगा, जिसको ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उसमें ज़रा मार्क कर लीजिएगा, क्योंकि वो एग्जामिनेशन में कई बार पूछा गया है। जैसे मोटो है इसका, हिंदी में कहते हैं जागृत अहर्निशम, ये संस्कृत वर्ड है, ठीक है। इसको कहते हैं इंग्लिश में ऑलवेज अलर्ट, ठीक है। कई बार हिंदी में भी पूछा जाता है और कई बार इंग्लिश में, वैसे बाइलिंगुअल आता है पेपर तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। इसकी मोटो होती है ऑलवेज अलर्ट, ठीक है। अच्छा एक और याद रखिएगा, होम मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है। ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, इसको डिफेंस मिनिस्ट्री में लगा देते हैं, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा, होम मिनिस्ट्री में आता है, गृह मंत्रालय के अंतर्गत आईबी आता है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। एक और याद रखिएगा, आपको पता है जी डोभाल, सभी को पता है, एनएसए है, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र है हमारे देश के। ये भी एक टाइम पे आईबी के डायरेक्टर रहे थे। कब रहे थे? मैंने आपको प्रधानमंत्री वाली वीडियो में बताया था, जब आई सी एट वन फोर जो हमारा प्लेन था, जिसको आ, किसको कर लिया गया था, अगवा कर लिया गया था, ठीक है, आतंकवादियों के द्वारा। तो उस समय आईबी के डायरेक्टर कौन थे? अजीत डोभाल। ये इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर याद रखिएगा। वैसे एग्जामिनेशन में पूछा नहीं गया, बट नॉलेज बेस पता होना चाहिए, और कई बार ऐसे क्वेश्चन पूछ भी लिए जाते हैं, ठीक है। तो ओवरऑल आपको पता चल गया होगा आईबी के बारे में। स्टेब्लिशमेंट हुई थी अठारह सौ सतासी में, हेडक्वार्टर है दिल्ली में, और इंपॉर्टेंट है मोटो सबसे ज़्यादा ऑलवेज अलर्ट, ठीक है, और होम मिनिस्ट्री के अंतर्गत ये आता है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा कौन सा है? एन आई ए, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको कहते हैं नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, ठीक है। और ये कौन सी मिनिस्ट्री में आता है? ये भी होम मिनिस्ट्री में ही आता है। मिनिस्ट्री याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट रहती है। हेडक्वार्टर कहाँ पर है इसका? दिल्ली में है। इस्टेब्लिशमेंट हुआ था दो नौ में हुआ था। अब ये हुआ क्यों था? आपको पता होगा 2008 में जो मुंबई बम धमाके हुए थे, ठीक है, जिसमें कसाब ने बम धमाके किए थे और उसको फांसी दी गई थी। उसके बाद ही, क्योंकि बहुत सी लूप होल्स दिखी थी इंडिया के सिक्योरिटी कंडीशन में देखा जाए तो उसके बाद इसकी इस्टेब्लिशमेंट की गई थी एनआईए की, ठीक है। जो जैसे इसका ज़्यादातर यूज़ होता है, जैसे इंटरनल कोई भी चीज़ होती है तो उसके बारे में इन्वेस्टिगेशन रहे कि आपको कितना प्रिपेयर है, ठीक है। तो इसका छब्बीस ग्यारह वाला जिसको कहते हैं मुंबई हमला हुआ था 2008 में, ये भी याद रखिएगा, जो मुंबई में हमला हुआ था 2008 में, उसके बाद इसकी इस्टेब्लिशमेंट हुई थी 2009 में। तीसरी एजेंसी कौन सी हमारी? रॉ, जिसको कहते हैं रिसर्च एंड एनालिसिस विंग, ये कई बार पूछा गया एग्जामिनेशन में। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? दिल्ली में। ज़्यादातर का हेडक्वार्टर दिल्ली में ही होता है, 99% बोलेंगे। सिक्योरिटी एजेंसी है, उनका अगर ऑप्शन में आपको दिल्ली दिख रहा है तो डायरेक्ट उसी को लगाइएगा। और इस्टेब्लिशमेंट हुई थी 1968 में, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसकी कई बार पूछी गई। पहली बात तो फुल फॉर्म पूछी जाती है और दूसरा इसका इस्टेब्लिशमेंट ईयर पूछा जाता है। इस्टेब्लिशमेंट ईयर है इसका उन्नीस सौ अड़सठ, नाइनटीन सिक्सटी एट। मोटो इसका क्या है? धर्मो रक्षति, ठीक है, धर्मो रक्षति, ठीक है। और इसके फर्स्ट डायरेक्टर कौन थे, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा भी गया एग्जामिनेशन में। वैसे पीसीएस जैसे एग्जामिनेशन होते हैं जो डिफरेंट स्टेट एग्जामिनेशन में होते हैं, वहाँ पर पूछा गया था। इसके डायरेक्टर हैं, फर्स्ट डायरेक्टर थे रामेश्वर नाथ काव। एक तरीके से कहा जाता है इन्होंने इसकी स्टेब्लिशमेंट की थी रॉ की, ठीक है। और डायरेक्टली रॉ जो होता है वो प्रधानमंत्री के अंडर में ही होता है। ये ऐसी एजेंसी है एकमात्र जो किसके अंतर्गत आती है, प्रधानमंत्री के। अब देखिए सिक्योरिटी एजेंसी से मुझे याद आ गया, तो दो बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं कई बार सोचता हूँ कि आपको बता दूँ पर भूल जाता हूँ, तो आज मैं आपको बता देता हूँ कौन सा। लबसना, ये सभी जानते होंगे, लबासना बोलते हैं, लबसना बोलते हैं कई जगह। कहाँ पर है? मंसूरी, उत्तराखंड में। और आप सभी को पता होगा आईएएस की ट्रेनिंग कहाँ पर होती है, यहीं पर होती है। इसकी फुल फॉर्म कई बार पूछी गई, तो याद रखिएगा Lal Bahadur Shastri national academy of administration. कौन सा? Lal Bahadur Shastri national academy of administrative, ठीक है, ये जरूर याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। और इस्टेब्लिशमेंट हुआ था इसका 1959 में, उन्नीस सौ उनसठ में इसकी स्थापना हुई थी। एक तरीके से कहा जाता है आईएएस जो बनते हैं उनकी ट्रेनिंग बोल सकते हैं आप यहाँ पे होती है। अच्छा, ये याद आ गया तो बहुत बड़ी पोस्ट तो एक हो गई आईएएस, दूसरी होती है आईपीएस, ठीक है। इसकी ट्रेनिंग कहाँ पर होती है ये भी याद रखिएगा, जिसको कहते हैं स्वप्न, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसकी फुल फॉर्म डायरेक्ट पूछी जाती है, स्वप्न की क्या है? Sardar Vallabh Bhai Patel national police academy. Establishment हुआ था 1948 में स्वप्न, जहाँ पे आईपीएस की आ, होती है आ, क्या रिक्रूटमेंट होती है, एक तरीके से बोलते हैं कि ट्रेनिंग होती है। और है कहाँ पर है, याद रखिएगा हैदराबाद में, ठीक है। तो ओवरऑल आपको समझ में आ गया होगा इन सभी से रिलेटेड, और ये दोनों कई बार पूछे गए हैं, सन भी पूछा जाता है और इसकी फुल फॉर्म भी पूछी जाती है, ठीक है। नेक्स्ट कौन सा, नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट हमारा है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस। अगर कई बार पूछा गया है कि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की स्टेब्लिशमेंट कब हुई थी, तो याद रखिएगा सत्रह सौ छिहत्तर। वैसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, थोड़ा सा सोचा कि आपको बता दूं। और हेडक्वार्टर है इसका दिल्ली में, ये कई बार पूछा गया है, हेडक्वार्टर कहाँ पर इसका, दिल्ली में, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट हमारा कौन सा है, एनएसजी, जिसको कहते हैं नेशनल सिक्योरिटी गार्ड। कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर आता है, होम मिनिस्ट्री।
ठीक है। और इसकी स्टेब्लिशमेंट हुई थी 22 सितंबर 1986 को। वैसे डेट याद नहीं रखनी है, सन याद रखना है, 1986 में हुई थी। मोटो बहुत बार पूछा गया है, इसका मोटो है सर्वत्र सर्वोत्तम सुरक्षा। इंग्लिश में कहते हैं ओमनी प्रेजेंट, ओमनीपोटेंट या सिक्योरिटी, ठीक है। तीनों याद रखिएगा, ओमनी प्रेजेंट, ओमनीपोटेंट और सिक्योरिटी, ठीक है। और हेडक्वार्टर है ऑब्वियसली दिल्ली में ही होगा। देखिए ऑपरेशन टॉर्नेडो इन्हीं के द्वारा चलाया गया था, 26/11 हमला हुआ था जिसको कहते हैं 2008 में मुंबई धमाके के टाइम पे, और इसी कारण इसका इस्टेब्लिशमेंट किया गया था। किस कारण मेन पर्पस था इंटरनल डिस्टर्बेंस को कम करने के लिए। जैसे कुछ भी हमारे देश के अंदर कोई भी जैसा आतंकवादी घुस गए या कोई इंटरनल डिस्टर्बेंस होती है तो इनको बुलाया जाता है एनएसजी के जो कमांडो है, और बहुत फेमस ये एक तरीके से security agencies है। अच्छा, एक दो इम्पॉर्टेंट जो इन्होंने चलाए थे ऑपरेशन, ये वो कई एग्जामिनेशन में पूछे गए तो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि पहले तो बता दिया ब्लैक टॉर्नेडो किसने चलाया था, एनएसजी ने चलाया था 26/11 हमले के टाइम पे। और इन्होंने एक और चलाया था वज्र शक्ति, जिसमें स्वामी नारायण अक्षरधाम मंदिर है। कौन सा? स्वामी नारायण अक्षरधाम मंदिर जो गुजरात में है, उसमें दो आतंकी घुस गए थे, सभी को पता होगा। तो उनके खिलाफ ऑपरेशन वज्र शक्ति चलाया गया था। ये भी पूछा गया क्वेश्चन है, वैसे एसएससी रेलवेज़ में नहीं पूछा गया, पीसीएस एग्जामिनेशन में कई बार पूछा गया है, ठीक है। अब मैं आपको बता देता हूँ, एक और चलाया था इन्होंने ऑपरेशन ब्लैक थंडर। ये दो पार्ट में डिवाइड था, ऑपरेशन ब्लैक थंडर फर्स्ट और सेकंड। वैसे डायरेक्ट पूछा जाता है कि ऑपरेशन ब्लैक थंडर किसने चलाया था, एनएसजी ने चलाया था, नेशनल सिक्योरिटी गार्ड ने 1986 में चलाया था। अब रीज़न क्या है मैं आपको थोड़ा जल्दी बता देता हूँ, ये इंपॉर्टेंट हो जाते हैं इसलिए फैक्ट बता रहा हूँ, क्योंकि कई एग्जामिनेशन में पूछे गए तो इसमें भी पूछने के ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं। जैसे कि अब आपको मैंने प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी वाली वीडियो बताई थी, उसमें से ऑपरेशन ब्लू स्टार चलाया गया था जब खालिस्तान की मांग करने लग गए थे। आ, कौन से मंदिर में चले गए थे, स्वर्ण मंदिर के अंदर घुस गए थे वो, और पूरी तरीके से कैप्चर कर लिया था वहाँ पर, पूरे गोला बारूद बंदूकें वगैरह रख ली थी। तो उसके खिलाफ कि उन्होंने इंदिरा गांधी ने चलाया था ऑपरेशन ब्लू स्टार, और उसमें भारतीय सेना ने पूरे हमला किया था, बट पूरी तरीके से आ, पूरा मंदिर एक तरीके से क्षतिग्रस्त हो गया था, खून वगैरह या पूरी तरीके से दीवारें टूट गई थी। तो इससे बहुत सी सरदारों को बहुत ही पसंद नहीं आया, क्योंकि जाहिर सी बात है अगर उनके धार्मिक स्थल में ऐसी चीज़ें होती और स्वर्ण मंदिर तो बहुत ही फेमस है, तो उसमें इसी कारण उनकी मृत्यु हो गई थी कि इनकी हत्या कर दी गई थी इंदिरा गांधी की, ठीक है। ओवरऑल तो मैंने सब चीज़ बताई है, बट उसके बाद क्या हुआ था, ऑपरेशन थंडर जो मैंने आपको बताया एनएसजी के द्वारा चलाया गया था। इसका सबसे बड़ा रीज़न क्या था, सबसे बड़ा सफलता कह सकते हैं कि ऑपरेशन थंडर में एक भी क्षति नहीं पहुंची थी मंदिर के अंदर। सीनियर इन्होंने इस तरीके से ऑपरेशन को टैकल किया था कि सारे आतंकवादियों को मार दिया गया और जिनसे डायरेक्ट बोला गया था कि सरेंडर कर दे, बट एक भी किसी की जगह आप बोल सकते हैं पूरे मंदिर में कोई क्षति नहीं हुई थी। इसका सबसे बड़ा पॉजिटिव पॉइंट था, इसलिए ऑपरेशन थंडर चलाया गया था, ठीक है। डायरेक्ट पूछा जाता है ऑपरेशन थंडर किसने चलाया था, तो एनएसजी ने चलाया था। कब चलाया था? 1986 में। ये चलाया क्यों गया था? क्योंकि ऑपरेशन जो मैंने आपको बताया था ब्लू स्टार, इसमें एक तरीके से खालिस्तानियों को भगा तो दिया था बाहर, बट धीरे धीरे फिर उन्होंने कैप्चर करना शुरू करा, उसी जगह फिर बैठ गए। लगभग दो साल बाद उन्नीस के बाद आपको मैंने बताया था, फिर दोबारा बैठ गए थे और इसी कारण इनको इस ऑपरेशन को चलाना पड़ा और उसमें ज़्यादातर लोगों को सरेंडर करने के लिए बोला, उन्होंने सरेंडर करा और जो सरेंडर नहीं करा उनको मार दिया गया वहीं पे, ठीक है। तो इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। अच्छा देखिए एक चीज़ और बता देता हूँ, इसी समय आईबी के डायरेक्टर थे, मैंने आपको बताया था आई सी एट वन फोर के टाइम पे डायरेक्टर कौन थे, जो आज के प्रेजेंट टाइम पे एन एस ए हैं अजीत डोभाल। और इनकी बहुत बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है, कोशिश करूँगा लेकर आऊँगा वीडियो। तो ये उस समय रैकी करते थे, जब ये चेक इन्होंने पता करा कि दो साल के अंदर इन्होंने पूरे असला बारूद पहुंचा दिए थे दोबारा ऑपरेशन, फिर इन्होंने ये सारी कहानी बताई कि ऐसे ऐसे कंडीशन है, फिर ब्लैक थंडर ऑपरेशन चलाया गया। ये सारा इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि एग्जामिनेशन में कई बार पूछा गया और एसएससी रेलवेज में पूछने के चांसेस हो जाते हैं, ठीक है। बस ये याद रखिएगा। नेक्स्ट हमारा कौन सा है, सीबीआई। सीबीआई के हेडक्वार्टर कहाँ पर है, दिल्ली में, ठीक है। मोटो कहाँ पर है, इसका मोटो जरूर याद रखिएगा, इंडस्ट्री इम्पार्शली इंटीग्रिटी, ठीक है। फिर मैंने आपको बता दिया इंडस्ट्री इम्पार्शली इंटीग्रिटी ज़रूर याद रखिएगा। और इसकी इस्टेब्लिशमेंट हुई थी उन्नीस में, एक अप्रैल उन्नीस सौ तिरसठ, और ये कई बार पूछा गया हमारे एग्जामिनेशन में आईबी के बारे में, सॉरी सीबीआई के बारे में, ठीक है। हेडक्वार्टर तो 90 परसेंट सभी का कहाँ पर होगा, दिल्ली में होगा। अब नेक्स्ट हमारा कौन सा, एनसीबी, सभी को पता होगा। इसकी फुल फॉर्म होती है नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो, ठीक है। ड्रग्स को कंट्रोल करने के पर्पज़ से बनाया गया है ये भी होम मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है। और इसका मोटो क्या है, मोटो है इंटेलिजेंस एनफोर्समेंट कोऑर्डिनेशन। फिर बता रहा हूँ इंटेलिजेंस इन्फोर्समेंट कोऑर्डिनेशन, ठीक है। इस, इसकी स्टैब्लिशमेंट हुई थी 1986 में और हेडक्वार्टर तो ऑब्वियसली कहाँ पर होगा, दिल्ली में ही होगा, ठीक है। इंपॉर्टेंट कौन सा है, एक तो सन याद रखेगा और मोटो याद रखेगा बस, और फुल फॉर्म तो हमेशा आपको याद रखनी है। फिर एक कौन सी एन टी आर ओ, ये याद रखिएगा कि रेलवेज में पूछा गया था, नेशनल टेक्निकल रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, और ये एक तरीके से इंटेलिजेंस एजेंसी बोल सकते हैं, जैसे रॉ होती है वैसी इंटेलिजेंस एजेंसी है ये। और इसका इस्टेब्लिशमेंट हुआ था 2004 में, हेडक्वार्टर है दिल्ली में। और मोटो है इसका, वैसे तो बहुत कंफ्यूजन रहता है इस मोटो में, हिंदी में अगर मैं बोलूँ, इसका मोटो है आनो भद्रा क्रतहो यंतु विश्वतः, ठीक है, संस्कृत में। और अगर इंग्लिश में बोले तो let noble thought come to me for all directions, दोनों याद रख लीजिएगा, वैसे इंग्लिश में याद रखेंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। और ये मैंने अपनी Ebook में मेंशन नहीं किया है। अच्छा एक चीज़ बता देता हूँ, जिन लोगों को Ebook चाहिए उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा स्टैटिक जी के। और मैंने Ebook वोकेबलरी के लिए बनाया है सिनोनिम्स एंटोनिम्स को लेकर, बहुत लोगों को पसंद आई है, अपडेट मैं करके प्रोवाइड कराता रहता हूँ। ये मैं उसके अंदर अपडेट करा दूंगा। ये टॉपिक मैंने अपडेट नहीं करा था क्योंकि ज़्यादातर क्वेश्चन नहीं पूछे जाते थे, बट आप दो तीन साल से देखेंगे एसएससी रेलवेज़ में यहाँ से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो उसके अंदर अपडेट करा दूंगा मैं। और जिसको भी चाहिए तो व्हाट्सअप नंबर शो हो रहा है, इस पर कर लीजिए, नहीं तो आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में वीडियो के, वहाँ से आप डायरेक्ट जा सकते हैं। हिंदी इंग्लिश दोनों में स्टैटिक जीके और आपको वोकेबलरी के लिए भी मिल जाएगा। सबसे बड़ी बात मैंने इसके अंदर प्रीवियस के कंपाइलेशन दे रखे हैं और साथ टॉपिक टॉपिक जो होते हैं वो सारे टॉपिक वाइज भी आपको प्रोवाइड करा सकते हो। तो आप व्हाट्सअप कर सकते हैं, नहीं तो लिंक के साथ आपको परचेज़ कर सकते हैं। चलते हैं आगे की तरफ। आगे कौन सा है? आई सी जी, इसकी फुल फॉर्म पूछी जाती है इंडियन कोस्ट गार्ड, कई बार पूछा गया है, भारतीय तटरक्षक बल कहा जाता है जिसको। और इसका स्टेब्लिशमेंट हुआ था 1977 में, कई बार पूछा गया ये, एक फरवरी 1977 को। और किस एक्ट के अंतर्गत हुआ था? 1978 के एक्ट के अंतर्गत हुआ था ये। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर आता है, ये तो सभी को पता होगा। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? दिल्ली में। मोटो है इसका वयम रक्षाम, वी प्रोटेक्ट। जो ये बड़ी बड़ी एजेंसीज होती है ना, इनकी मोटो बहुत ज़रूरी हो जाते हैं हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। नेक्स्ट हमारा कौन सा है? आरपीएफ। इसकी फुल फॉर्म क्या है? रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स, ठीक है। मोटो क्या है इसका? यशो लभस्व, इसको हिंदी में अगर बोले अटेन ऑनर, और हिंदी में मैंने आपको बता दिया, इंग्लिश में बता दिया। एक और याद है कि इसका इस्टेब्लिशमेंट हुआ था अट्ठारह सौ बहत्तर में। और आरपीएफ, जो आरपीएफ एक्ट के अंतर्गत इसका इस्टेब्लिशमेंट वैसे तो अंग्रेज़ों के टाइम भी हो गया था, बट इसको बोला जाता है कौन से एक्ट के अंतर्गत इसकी स्थापना हुई थी दोबारा, तो आरपीएफ एक्ट उन्नीस सौ सत्तावन, और इसका हेडक्वार्टर है दिल्ली में, ठीक है। नेक्स्ट हमारा कौन सा है? देखिए ये तो हो गया आरपीएफ, जिसको कहते हैं रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स। एक होता है आरपीएफ, ये पूछा गया एसएससी में, इसको कहते हैं रैपिड एक्शन फोर्स, ये कई बार फुल फॉर्म में पूछा गया है। और कौन सी मिनिस्ट्री में आता है? होम मिनिस्ट्री में। देखिए 90% होम मिनिस्ट्री में इसलिए आते हैं क्योंकि जो इंटरनल मामले के अकॉर्डिंग बनाए जाते हैं एजेंसीज, वो डायरेक्ट होम मिनिस्ट्री के अंतर्गत आते हैं। जैसे बड़ी बड़ी एजेंसी हो गई, जैसे मैंने आपको बता दिए हैं, और जो जिनका डायरेक्ट बॉर्डर पे हो या बीएसएफ टाइप के, इनका ये डिफेंस में आ जाती है। तो ये याद रखिएगा, ज़्यादातर 90% आप होम मिनिस्ट्री में लगाइएगा जो इंटरनल एजेंसीज़ हैं, ठीक है। जैसे मैंने आपको बता दिया था, एनसीबी बता दिया था मैंने आपको, आईबी बता दिया था। तो इस टाइप की जो होती है इंटरनल एजेंसीज होती है, उनका हेडक्वार्टर या उनका बोल सकते हैं मिनिस्ट्री किसके अंतर्गत आती है, तो होम मिनिस्ट्री के अंतर्गत आते हैं। आरपीएफ की फुल फॉर्म क्या होती है? Rapid action force, home ministry के अंतर्गत आता है, दिल्ली में हेडक्वार्टर है। 1991 में इसकी स्टेब्लिशमेंट हुई थी। ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट सिंपल याद रखिएगा, दंगे जैसी कंडीशन होती है, आपने इनको नीली ड्रेस में देखा होगा, तो दंगे आदि को रोकने के लिए, राइट्स आदि को रोकने के लिए इसका इस्टेब्लिशमेंट किया गया था। इस बार के कई बार आपने देखे होंगे दंगे फसाद में इन्हीं को बुलाया जाता है, नीले रंग की ड्रेस पहनी होती है इन्होंने। और नेक्स्ट हमारा कौन सा? B S F most most important है, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स। इसका इस्टेब्लिशमेंट कई बार पूछा जाता है, तो याद रखिएगा उन्नीस सौ पैंसठ हेडक्वार्टर है दिल्ली में। मोटो है इसका ड्यूटी अनटू डेथ, ये मोस्ट रिपीटेड है, कई बार पूछा गया है। और होम मिनिस्ट्री के अंतर्गत ये आता है, ठीक है। ये कंफ्यूजन पॉइंट रहती है, मैं कई बार कंफ्यूज रहा हूँ, होम मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है बीएसएफ, ठीक है।
अच्छा, असम राइफल, असम राइफल का याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भारत की सबसे ओल्डेस्ट पैरामिलिट्री फोर्स कहा जा सकता है इसको, असम राइफल को। स्टैब्लिशमेंट हुआ था इसको 1835 में, इसकी स्थापना हुई थी 1835 में। मिनिस्ट्री ऑफ होम या डिफेंस दोनों के अंदर आती है ये, मिनिस्ट्री ऑफ होम्स के अंदर भी आती है, डिफेंस मिनिस्ट्री के भी अंदर आती है। तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आपको याद रखना है सबसे पुरानी है। दूसरी बात, इस्टेब्लिशमेंट हुआ था उसका 1835 में। और मोटो याद रखिएगा sentinels of the north east, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है मोटो भी, और इसका ज़रूर याद रखिएगा सबसे पुरानी है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा कौन सा, सीआईडी। देखिए सीआईडी एक तरीके से कुछ होती नहीं है, ये हर स्टेट की अलग टाइप की होती है, ये एक तरीके से सिक्योरिटी एजेंसी, इसको यूज़ नहीं किया जा सकता। बस ये याद रखिएगा कि सीआईडी को एक तरीके से कह सकते हैं हर स्टेट में होती है, एक छोटे पैमाने पर होती है। फुल फॉर्म याद रखिएगा क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट, ठीक है। और अब नेक्स्ट हमारा कौन सा, आईटीबीपी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसकी फुल फॉर्म होती है इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस, और इसकी स्टैब्लिशमेंट हुई थी उन्नीस सौ बासठ में। कई बार पूछा गया है स्टैब्लिशमेंट उन्नीस सौ बासठ में। हेडक्वार्टर है दिल्ली में, होम मिनिस्ट्री के अंतर्गत ये आती है। मोटो क्या है इसका, शौर्य दृढ़ता क्रम निष्ठता, ठीक है, कौन सी है, शौर्य दृढ़ता क्रम निष्ठा। और इसकी फुल फॉर्म इंग्लिश में अगर बोले तो वेलर स्टेडफास्टनेस एंड कमिटमेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है, स्टेडफास्टनेस बोलते हैं जिसको, वेलर स्टेडफास्टनेस एंड कमिटमेंट, बहुत इंपॉर्टेंट मोटो भी याद रखिएगा। और नेक्स्ट हमारा कौन सा, सी I S F, ये भी कई बार पूछा गया। मैं करंट अफेयर में आपको कई बार बता चुका हूँ, जैसे सी I S F के कोई डी जी बनते हैं या कहीं भी बनते हैं तो मैं उन सभी की फुल फॉर्म भी बताता हूँ, इस्टेब्लिशमेंट ईयर भी बताता हूँ, क्योंकि पूछे गए हैं एग्जामिनेशन में। सी I S F की फुल फॉर्म होती है सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स, जिसकी इस्टेब्लिशमेंट हुई थी उन्नीस सौ उनहत्तर में, ये पूछा गया है, और हेडक्वार्टर है दिल्ली में। मोटो है इसका प्रोटेक्शन एंड सिक्योरिटी, ये मोस्ट मोस्ट रिपोर्टेड है, रिपीटेड है, कई बार पूछा गया है मोटो सी I S F का, और होम मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है। बस आपको याद रखना है एक ही है एजेंसी जो होम मिनिस्ट्री में नहीं आती, मैंने आपको पहले ही बता दिया, बाकी सारी होम मिनिस्ट्री में आती हैं, ठीक है। अच्छा, सी आर पी एफ, इसकी फुल फॉर्म क्या है, central police, central reserve police force, ठीक है। और इसको एक तरीके से देखिए, इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था उन्नीस सौ उनतालीस में, दिल्ली में हुआ था, हेडक्वार्टर है इसका दिल्ली। और इसकी अगर मैं आपको मोटो बता दूँ, security sorry service and loyalty, और हिंदी में बोलते हैं सेवा और निष्ठा, कई बार पूछा गया है। बट सी आर पी एफ की स्टैब्लिशमेंट हुई थी उन्नीस सौ उनतालीस में, जब एक तरीके से इसको कहा जाता था उस टाइम पे क्राउन रिप्रेजेंटेटिव पुलिस, अंग्रेज़ों के टाइम पे। बट इसका दोबारा से इसका स्टैब्लिशमेंट किया गया था किस एक्ट के द्वारा, उन्नीस सौ उनचास एक्ट, जिसको कहते हैं सी आर पी एफ एक्ट उन्नीस सौ उनचास। तो वैसे डायरेक्ट पूछा जाएगा तो उन्नीस सौ उनतालीस में इसका स्टैब्लिशमेंट हुआ था, पहले इसको बोलते थे क्राउन रिप्रेजेंटेटिव पुलिस, ठीक है, और उन्नीस सौ उनतालीस में इसकी स्टैब्लिशमेंट हुआ था। मोटो मैंने आपको बता दिया सेवा और निष्ठा, सर्विस एंड लॉयल्टी। नेक्स्ट हमें आ रहा सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स, जिसको कहते हैं सी ए पी एफ।
देखिए एक तरीके से एजेंसी, ये जो एजेंसी है सी ए पी एफ, इसके अंतर्गत सभी आ जाते हैं, B S F, C R P F, C I S F, I T B P, ये सारे इसके अंतर्गत आते हैं। ये मैंने इसलिए बताया क्योंकि फुल फॉर्म कई बार पूछा जाता है सी ए पी एफ की, central arm police force. Next हमारा एस एस बी बहुत बार इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा जाता है, सशस्त्र सीमा बल, ठीक है। मोटो है इसका सर्विस सिक्योरिटी एंड ब्रदरहुड, कई बार पूछा गया है इसका मोटो। और इसकी इस्टेब्लिशमेंट ईयर है उन्नीस सौ तिरसठ, हेडक्वार्टर है दिल्ली में, ठीक है। नेक्स्ट हमारा एस डी आर एफ, पहले बता देता हूँ एन डी आर एफ फिर एस डी आर एफ बताऊंगा। एन डी आर एफ की फुल फॉर्म है नेशनल डिजास्टर रिस्पांस फोर्स। और कई बार आपने देखा होगा जब डिजास्टर हो जाते हैं, बाढ़ आ जाते हैं या भूस्खलन हो जाता है, उस टाइम पे इनको बुलाया जाता है। और इसकी स्टैब्लिशमेंट हुई थी दो हज़ार छः में, हेडक्वार्टर है दिल्ली में, बट फुल फॉर्म ज़रूर याद रखिएगा। एक होता है एस डी आर एफ, ये भी आपने सुना होगा, इसको कहते हैं स्टेट डिजास्टर रिस्पॉन्स फंड। ये इंपॉर्टेंट है फुल फॉर्म, हर स्टेट के हिसाब से होती है ये, बट एन डी आर एफ होती है नेशनल डिजास्टर रिस्पॉन्स फोर्स, ठीक है। तो ओवरऑल ये सारी security agencies ही मैंने आपको प्रोवाइड करा दी है, बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जामिनेशन में पूछी जाती है, एसएससी में, रेलवेज़ में। वैसे देखिए पहले पीसीएस में पूछी जाती थी, अब देखिए लेवल थोड़ा ऊपर हो गया कंपटीशन के हिसाब से एसएससी रेलवेज़ में, तो यहाँ भी पूछी जाने लगी है। तो बस यही था आज की वीडियो के लिए इतना ही। अब मुझे उम्मीद है कि आपको पसंद है, ज़रूर लाइक कीजिएगा इसको अगर पसंद आती है, और शेयर जरूर कीजिएगा, और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि एसएससी और रेलवे से रिलेटेड मैं वीडियो लेकर आता रहता हूँ। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही, थैंक यू.